हेलो, नमस्कार दोस्तों। आज के टॉपिक में हम लोग बात करते हैं पार्ट 34 में फीचर टेस्टिंग के बारे में। अगर पिछले स्लाइड्स में आप जाए होंगे, गए होंगे तो उसमें मालूम हुआ होगा कि मैंने फीचर टेस्टिंग, रिग्रेशन टेस्टिंग और फंक्शनल टेस्टिंग के बारे में डिफरेंट डिफरेंट थोड़ी थोड़ी सी बेसिक नॉलेज ऑलरेडी दिया दिया है। लेकिन अभी क्या होता है कि इंटरव्यू के साम इंटरव्यू जब देने जाते हैं एज ए फ्रेशर, अगर मान लिया मैं आरएफ इंजीनियर हूँ या कुछ फील्ड इंजीनियर, कुछ भी किसी तरह का टेलीकॉम टेलीकॉम में काम करता हूँ, इंटरव्यू के जाते समय हम लोग क्या बोलते हैं कि हम लोग टेस्टिंग करते हैं। तो यही इंटरव्यूअर आपसे पूछता है कि किस तरह का टेस्टिंग करते हो, कौन सा टेस्टिंग करते हैं। तो आप ये बोलते हैं कि फीचर टेस्टिंग करता हूँ, फंक्शनल टेस्टिंग भी करता हूँ, ए टू टेस्टिंग भी करता हूँ, बी टू जो भी है, आप अलग ए टू बी जो भी इंटर टेस्टिंग आप बोलने लगते हैं। तो ये आपके लिए बस इंटरव्यूअर वहीं पे समझ जाता है आपसे कि आपने किसी तरह का टेस्टिंग नहीं किया है। क्योंकि ये होता है कि आप अगर किसी लेवल में हैं, किसी तरह का टेस्टिंग कर रहे हैं, तो आपको कोई एक फंक्शन फीचर का टेस्टिंग कर रहे होंगे या फंक्शनल टेस्टिंग कर रहे होंगे या यूई टेस्टिंग कर रहे होंगे। ओके, तो ये आपको एज ए फ्रेशर आप अगर जाना चाहते हैं, आप अगर आर एफ से प्रोफाइल चेंज करना चाहें तो ये पहले आपको क्लियर होना चाहिए कि आप करते क्या हैं, कौन सा टेस्टिंग आपको इंटरव्यू में बोलना है। इसलिए मैंने एक टॉपिक के लिए क्या है कि फीचर टेस्टिंग के बारे में हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करते हैं और फीचर टेस्टिंग और फंक्शनल टेस्टिंग में दोनों में डिफरेंस क्या है, थोड़ा सा इसके बारे में मैंने यहाँ पे डिस्कशन किया है। चलिए, फीचर टेस्टिंग में होता क्या है कि इसमें लिखा होगा an effective and attractive developed feature requires testing to be done to maintain the quality of the product. इसका कहने का मन, मतलब है कि कोई प्रोडक्ट है, ऑलरेडी कोई प्रोडक्ट वर्किंग कंडीशन में है, कोई प्रोडक्ट यूज़ हो रहा है और उसके लिए क्या किया हम लोगों ने, उसमें कुछ सॉफ्टवेयर में कुछ चेंजेस किया। चेंजेस क्या किया, उसमें चेंज करने से मेरे कुछ फीचर्स में कुछ डिफरेंस आएगा। जैसे आप देखते होंगे एप्पल, सैमसंग, नोकिया और अदर मोबाइल्स क्या है, प्रोडक्ट जो हैं वो क्या करते हैं, अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट करते हैं। अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट करने के बाद वो क्या करते हैं, फिर उसको अपने किसी भी हार्डवेयर में उसको प्रोडक्ट में उसको लॉन्च करते हैं, मीन्स उसमें डालते हैं और उसको इंस्टॉल करते हैं। अगर इंस्टॉल करते हैं तो क्या होता है कि उसकी, उसका इम्पैक्ट क्या होगा, वो अच्छी तरह से काम करेगा आपका मोबाइल या नहीं करेगा। मैं एग्जांपल एक मोबाइल का ले रहा हूँ मैं कि अगर किसी सॉफ्टवेयर को इसमें इंस्टॉल किया गया आपके मोबाइल में, कोई नया कुछ सॉफ्टवेयर में चेंजेस करके, और वो सॉफ्टवेयर देखते हैं कि आपके मोबाइल में काम कर रहा है, नहीं करेगा, अच्छी तरह से वर्क करेगा नहीं करेगा, इसके लिए क्या करते हैं हम लोग, हम लोग सॉफ्टवेयर को मार्केट में भेजने से पहले हम लोग उस सॉफ्टवेयर को टेस्ट करते हैं। उस टेस्ट को क्या करते हैं, फीचर टेस्टिंग करते हैं। मीन्स ऑलरेडी जो हार्डवेयर है, their product to enhance the quality and make customer keen to know the new add on. Means उस जो भी ऑलरेडी सॉफ्टवेयर जो यूज़ कर रहा है उस प्रोडक्ट में कुछ सॉफ्टवेयर को इंट्रोड्यूस किया गया, कुछ नया सॉफ्टवेयर उसमें फीचर्स को इंट्रोड्यूस किया गया, उसको टेस्ट किया जाता है, उसी को हम लोग फीचर टेस्टिंग बोलते हैं।
ये क्लियर हो गया हुआ। Testing of the developed or modified feature is very important as an issue found in the existing functionality because of the new feature can create a lot of problem. It is expected to have this testing done properly along with the regression testing as when required. Okay, इसमें क्लियर लिखा हुआ है कि feature testing ensure that the newly developed feature has no bugs and works as expected, and the focus is to make sure that the product delivered to the client and end user has no issue. उसमें जो भी सॉफ्टवेयर, जो भी फीचर डेवलप किया गया और वो फीचर डेवलप करने के बाद जो क्लाइंट के पास हम भेजेंगे तो वो अच्छी तरह से विदाउट एरर, नो बग्स, उसमें किसी तरह का वर्क्स नहीं हो और जैसा मैंने एक्सपेक्टेड किया गया उसी तरह का वर्क करना चाहिए। अगर वो सॉफ्टवेयर उसमें यूज़ किया जाता है, किसी हार्डवेयर में यूज़ किया जाता है, किसी प्रोडक्ट में यूज़ किया जाता है, तो उस तरह से वो एज़ पर आवर एक्सपेक्टेशन वो वर्क करना चाहिए। इसी को हम लोग फीचर टेस्टिंग बोलते हैं। सेम तरह अगर कोई भी बोलता है आप किस तरह का टेस्टिंग करते हैं, तो फीचर टेस्टिंग करते हैं। फीचर टेस्टिंग में आप क्या क्या करते हो तो उसके लिए बाद में हम लोग डिस्कशन करेंगे। अब देखते हैं कि कैसे परफॉर्म करते हैं। क्या है कि डेवलपर क्या करता है कि एक फीचर ऑलरेडी एक डेवलप किया, ओके, फीचर डेवलप किया, उस फीचर में क्या हो गया, उसके वे इसमें है कि क्वालिटी उसको मालूम होता है, डेवलपर को मालूम है तो होता है कि मेरा वीक पॉइंट कहाँ से, कहाँ से मेरा सॉफ्टवेयर को ब्रेक हो सकता है, मेरे कहाँ से प्रॉब्लम हो सकता है। तो वो क्या करता है, developer already quality quality analyst के क्यूए जो है, क्वालिटी एनालिसिस एनालिसिस जब होता है उस समय क्यूए को वो ऑलरेडी बता देता है, सॉफ्टवेयर डेवलपर बताता है कि यहाँ पे हमें इस पॉइंट को फोकस करना है और यहाँ पे चेक करना है। तो क्या करता है क्वालिटी एनालिस्ट क्या है, उस पॉइंट को चेक करने के बाद वो सभी टेस्ट पॉजिटिव निगेटिव जो भी होता है वो चेक करने के बाद फिर वो टेस्टिंग के लिए भेजता है। ओके, तो उसमें ऑलमोस्ट सभी पॉइंट्स चेक चेक करने के बाद यहाँ पे टेस्टर टेस्टर के पास आता है वो। तो आपका काम यहाँ से शुरू होता है कि एज ए टेस्टर आपको करना क्या होता है। तो इसमें क्या करता है, tester should play the play around with the new feature, should try all the positive, negative, expected, unexpected scenario with with a user can perform. आपको ये चेक करना होता है, आपको ये सभी चेक करता है, आपको positive, negative, expected, un unexpected scenario जो यूज़र किसी भी तरह से परफॉर्म करे तो उस तरह का टेस्टिंग आपको परफॉर्म करके, आपको परफॉर्म करके उसको टेस्ट करके आपको ये इंश्योर करना होता है कि जिस तरह का मैंने टेस्टिंग किया है, हर तरह का टेस्टिंग करने के बाद उसमें किसी भी तरह का बग्स नहीं मिला। उस टेस्टिंग को मीन्स हमें वहाँ पे जो भी सॉफ्टवेयर डेवलप किया गया है उस डेवलप में किसी तरह का बग्स नहीं फाउंड हो, या हमको ये चेक करना होता है कहीं बग्स बग्स तो नहीं है। बग्स मीन्स एरर तो कहीं नहीं है, उस सॉफ्टवेयर में कोई एरर तो नहीं है, सभी तरह का फंक्शन मेरा काम कर रहा है नहीं रह, कर रहा है। वो रिलीज होने के रिलीज वो मार्केट में जाने से पहले क्या होता है, सॉफ्टवेयर अपनी कंपनी क्या होता है, कोई भी कंपनी क्या करती है, पहले क्या करती है, एक सॉफ्टवेयर डेवलप करती है, उसके बाद उसका रिग्रेशन टेस्टिंग होता है, उसके बाद क्वालिटी एनालिस्ट जो भी होता है वो इंटरनल होता है, उसके बाद करता है फाइनल एक टेस्टिंग के लिए आता है। फाइनल टेस्टिंग में आने से, आने के पहले क्या होता है, उसको मार्केट में आने से पहले हम लोग उसको फीचर टेस्टिंग करते हैं और तो टेस्ट इंजीनियर यहाँ पे लास्ट में करते हैं। उसमें क्या करता है, उसमें आपको सभी तरह का बग्स फाइंड करके आपको फिर से डेवलपर को रिपोर्ट करना होता है कि देखो मैंने इस तरह का इसमें एरर मिला और ये, ये वर्क एरर काम नहीं कर रहा है, ये सॉफ्टवेयर इस तरह में इस तरह का एक्सपेक्टेशन मेरा है, इस तरह से वर्क नहीं कर रहा है। ओके, तो वो क्या करता है, सॉफ्टवेयर डेवलपर क्या करता है, कुछ उसमें कोडिंग रिवर्ट करता है, उसमें फिर कोडिंग को चेंज करता है, सॉफ्टवेयर फिर से उसको चेंज करता है, उसके बाद फिर टेस्टिंग के लिए जाता है। जब तक वो एरर क्लियर नहीं हो जाता है तब तक वो टेस्टिंग को परफॉर्म किया जाता है। ओके, जैसे ही क्लियर हो गया, आपका टेस्टिंग पास हो गया, means as per my expectation मैंने एक टेस्ट केस बनाया कि मेरा अगर ये टेस्ट केस है, इस तरह का टेस्टिंग करता हूँ, मीन्स ई टू इंटरफेस हो या एक्स टू इंटरफेस हो या किसी बहुत सारे फीचर टेस्टिंग होते हैं। अगर इंटरफेस का टेस्टिंग कर रहे हैं तो उस इंटरफेस टेस्टिंग में हमें क्या मिलना चाहिए और क्या नहीं मिलना चाहिए, ये सभी हमको क्लियर आइडिया हो जाता है उसमें। अगर टेस्टिंग इंजीनियर में काम कर रहे हैं तो आपको मालूम हो जाता है। तो उसमें हो जाता है कि जैसे ही आपको मालूम हो कि ये एरर है तो उसको डेवलपर क्या करेगा, उसको फिक्स, फिक्स कर देगा और फिक्स करने के बाद आपको फिर से आपको टेस्ट करना होता है। जब ये टेस्ट पास हो गया तो एज ए टेस्टर आपका काम खत्म हो जाता है। ओके, तब आता है उसके बाद एडवांटेज ऑफ फीचर टेस्टिंग। मैंने ऑलरेडी बताया कि इंपॉर्टेंट फीचर टेस्टिंग बहुत ही ज़रूरत है। इसके लिए क्या एडवांटेज हो जाता है, मार्केट में जाने से पहले क्या होगा, this testing helps to have the matrix of feature to validate it. इसको वैलिडेट करने में हेल्प कर देता है testing. Different, different configuration of software can be checked. बहुत डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन हम लोग सॉफ्टवेयर की कॉन्फ़िगरेशन हम उसको चेक कर सकते हैं। Bug issue can be found at the early stage, means अभी ये फोन फाउंड कर लेते हैं कि मेरा उसमें एरर क्या है, किस तरह का बग्स है। All the elements of the software can be tested, सभी तरह का सॉफ्टवेयर हम लोग टेस्ट कर लेते हैं उसमें। Various integration done can be checked while doing the testing and continuous testing and release allow the software to be good quality. ये हमें फीचर टेस्टिंग में फ़ायदे हो जाते हैं। अब आता है कि डिफरेंस क्या है, what is the different which is feature testing and functional testing. ये आपको बहुत ही क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। अगर आपने फ्रेशर शो किया, या एक साल या दो साल का एक्सपीरियंस शो किया, तो उसमें पूछा जाता है, इंटरव्यू में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि फीचर टेस्टिंग और फंक्शनल टेस्टिंग में डिफरेंस क्या है। ओके, तो ये इम्पोर्टेंट है इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो ये क्वेश्चन बेसिकली पूछे जाते हैं। इसमें क्या feature testing is a testing the new feature और the modification done in the existing feature of the software ये क्लियर हो गया कि फीचर टेस्टिंग वो the new feature और the modification done in the existing feature of the software, whereas the functional testing is, is the functionality of the complete software against the requirement provided by the client. Okay, आपसे यार जो कोई भी एग्जिस्टिंग सॉफ्टवेयर है उसमें मॉडिफिकेशन कर दिया गया या कोई न्यू फीचर आ गया, उसको टेस्ट करने को हम लोग फीचर टेस्टिंग करते हैं। जबकि functional testing is the testing of the functional functionality of the complete software. अभी क्या हो गया कि हम लोग क्लाइंट के बाद, क्लाइंट के पास रिक्वायरमेंट कोई आई कि हमें इस तरह का सॉफ्टवेयर चाहिए और वो सॉफ्टवेयर फुल सॉफ्टवेयर को टेस्टिंग का full software as per client जो भी प्रोवाइड करता है, रिक्वायरमेंट प्रोवाइडेड बाय क्लाइंट, उस तरह का पूरा सॉफ्टवेयर की टेस्टिंग को हम लोग करते हैं फंक्शनल टेस्टिंग। ये क्लियर हो गया आपको? अगर कुछ कंफ्यूजन होगा तो मैं यहाँ पर हूँ, आप मैं मैसेज करते रहिए, वहाँ पे टेक्स्ट कीजिए या मेल कीजिए, मैं आपको हर बार रिप्लाई करता हूँ और आगे भी रिप्लाई करूँगा। लास्ट में ये बता दूँ कि फीचर टेस्टिंग के फिर बाद में अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो आइए मेरे पास, मैं आपको अच्छी तरह फिर क्लियर कर देता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं कॉल करके सभी को बात भी करता हूँ अगर कोई कन्फ्यूज़न होती है तो। फीचर टेस्टिंग में क्या होता है? Feature testing is one of the important aspect of testing and helpful to release the new feature for the application software which is already available in the market. मैंने पहले ही बताया, वही चीज़ मैंने फिर से यहाँ पे लिख दी है कि फीचर क्या है, जो भी एप्लीकेशन है या सॉफ्टवेयर है which is already in the market और उसमें कुछ helpful to release the new feature for the application. कोई कोई फीचर है, कोई सॉफ्टवेयर है, कोई एप्लीकेशन है, उसमें फिर से कुछ हेल्पफुल रिलीज न्यू फीचर्स को ऐड करने के लिए उसको हम लोग फीचर टेस्टिंग कर लेते हैं। It helps the stakeholder to improve the quality of the product either by modifying the existing feature or by introducing a new feature that is useful and is accepted by the user easily. ये क्लियर हो जाना चाहिए आपको। The organization can face monet-, monetary loss as well in the case of software does not work as it is was intended to, hence feature testing is very necessary before the release. कोई भी अगर क्या होता है कि कोई भी सॉफ्टवेयर बिना टेस्ट किए हुए अगर मार्केट में रिलीज़ कर देते तो आपका तो मार्केट ख़राब होगा ही, इसके साथ साथ आपके बिजनेस पर भी इम्पैक्ट करेगा क्योंकि सॉफ्टवेयर आपका वर्क नहीं कर रहा है। तो इसलिए before release to the market, market में रिलीज़ होने से पहले उस टेस्टर, उस सॉफ्टवेयर को हम लोग टेस्टिंग करते हैं, फीचर टेस्टिंग करते हैं, उसको हम लोग carefully as a feature tester उसको करते हैं। इसमें हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कशन किया कि क्या-क्या हो सकता है, क्या-क्या नहीं कर सकते हैं, क्या फ़ायदा है फीचर टेस्टिंग से और कैसे करते हैं फीचर टेस्टिंग। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ दूसरे टॉपिक के साथ में। अगर ये अच्छा वीडियो अच्छ-, आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।